तो आज मेरे पास धूम मचाने के लिए आ चुकी है रेसिंग राली की तरफ से आने वाली क्लाइंबिंग बीस्ट आर्सी कार बहुत ही जादा कमाल की ओफ रूट कार है आज इसकी बहुत ही खतरनाक तरीके से टेस्टिंग करेंगे देखते हैं गाईज ये कार कितनी जादा इसके साथ फाइट कराने के लिए मेरे पास बहुत सारी कार्स ओल्रेडी मौजूद है जैसे की देख से क्यों ये एक डिफेंडर है ये डिफेंडर भी मैंने रेसिंग रैली की तरफ से खरीदा था आपको पता हो गाईज ये कार कितनी जादा पावर्फल है और हर एक टेर मैं इसको अन्बॉक्स करने वाला हूँ इसको मैंने 26,000 रुपीज में खरीदा है लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है वाँसे अगर आप चाहे तो क्लाइमिंग बीस्ट आर्सी कार को खरीज सेकते हो अक्चल में ये एक रैली वाली कार है आप इसको ह हर एक टरेन में चला सकते हो जैसे की सैंड वाटर या फिर ग्रास में कहीं भी चला लोगा इस हर एक टरेन में ये कार बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करती है यहां पे इसके मेन फीचर दिये गा है 2.4 गिगर्ट का रिमोट है 1-10 है 4-wheel drive system भी इसके अंदर दिया गय यहां पे भी फीचर की भरमार ये कार के अंदर दी गई है चलो फटा फट से बॉक्स को मैं रखूंगा यहां पे आपने अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो ज़रूर से लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब क उपर की तरफ यहां पे थोड़ा सा डिजाइन अलग दिया गया है यहां से इसको निकाल लेते हैं पैकिंग इसकी मेरे को काफी जादा तगडी लगी है कार को भी निकाल लिया है मैंने कार का साइज सच में आप देख सिक्ति हो काफी जादा बड़ा है और इसकी उपर जो स्टिकर्स वगेरा लगाए गया है इस वज़े से कार का जो लुक है और भी जादा बढ़ रहा है यह कार कम्प्लीट एक टोयोटा की एफजे कार जैसे ही मेरे को लग रही है साइट मिरर्स भी आप देख सिक्ति हूँ वर्किंग साइड मिरर्स इसके अंदर दियेगे ऊपर की तरफ रूफ रेल्स भी है और इस तरह की ग्रिल भी है पीछे एक एक्ट्रा वील भी है और बड़े बड़े से वील्स दियेगा है वील्स काफी जादा फलफी है ताकि यह कीजड़ वगेरा में बहुत अच्छे तरीके से चल सके और ओल्ल बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो बिल्ड क्वालिटी मिर को इसकी काफी जादा ऑस्म लगी नीचे से भी कार को दिखा देता हूँ कम्प्लीटली प्लास्टिक के बिल्ड में मिल जाती है मेटल वाला शाफ्ट इसके अंदर मिलता है सस्पेंशन की बात करूं तो आप खुद देख सकते हो इस बहुत ही ज़ादा डूरेबल सस्पेंशन इसके अंदर लगाए गया है यह काम करते है अब इसको ओपन करके देखते हैं तरफ बंपर भी है और इस तरीके के खुद भी सके साथ दिये गया है तो अभी एक क्लाइमिंग बीस्ट के साइड में देखो मैं ने सभी कार्स को रग दिया है मेरे को लग रहा है मारे पास जो क्लाइमिंग बीस्ट है इन सब को आज बहुत ही कड़ी टकर देगी अगर इसकी comparison मैं Defender के साथ करके बता हूँ तो आप देख से क्यों कि इस दोनों की height बिल्कुल सेम टूसे में पर Defender इससे थोड़ी सी length में ज़्यादा दी गई है, कार दोनों ही बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, अब देखो गई यह इसके side में मैं रखूँगा ना, तो यह कार भी Defender जितनी ही बड़ी है, और Jeep को भी रखके बता देता हूँ Jeep के जो wheels है, इनकी चोड़ाई थोड़ी सी कम है बागी तीनों cars के मुकाबले में और Jeep की जो length है, इन तीनों cars के मुकाबले में थोड़ी सी जादा भी दी गई है, तो चलोगे जब ही कराते हैं, fight इन चारों के बीच में देखते हैं, आज ये car इन सभी को हरा पाएगी, या फिर नहीं, तो बैस चलो, first time इसको मैं चलाने वाला हूँ, off-road में चलाऊंगा, road के उपर जाकर इसकी raise भी कराते हैं, यहां पर आप देख सकते हो, इसके headlights है, यहां से आप इसके headlights को control भी कर सकते हो, इसके अंदर दो-तीन patterns दिएगे, मैं आपको night में ये सारे headlights चेक करके बताऊंगा, अभी इसको मैं चलाने वाला हूँ, देखते हैं कितना मज़ा था इसको चलाने के बाद, वाव, काफी सो ही तरीके से चल रही है, ओफ रोड में भी ये कर दो कल रात में यहां पर बहुत ज्यादा बरसाद हूँ थी इसलिए आपको ज्यादा यहां पर डस्ट उटावा नजर नहीं आएगा यहां पर बहुत बड़ी climbing, देखते हैं यह 25,000 वाली कार यह इतनी बड़ी climbing पर चड़ पाएगी या फिर नहीं पहले धीरे धीरे से चड़ाते हैं इसको देखते हैं इसके अंदर कितनी पावर है वाव कापी अराम से चड़े यार यहां पर आकर पस्टुकी है तोड़ा सा में रिवस्ट लीके इस पर चड़ाँगा बहुत जाना इजी था इसके लिए अब इसके जाद और भी यह कार यहां से इतनी अची दरीकिसे निकलेगी इसका सस्पेंशन बहुत ही जादा अच्छा होने के कारण इतने खतरनाक से मलवे में भी अपनी कार दे को बहुत ही परफेक्ट ली चल रही थी और एक बार भी यह कर बिल्कुल भी पलटके नीचे नहीं गिरी है इसकी पहले एक दो तीन पहले तो मेरे को लगाता कि डिफेंडर इसको हरा देगी पर यह क्लाइमिंग बीस्ट कर इसे भी जादा फास निकली दोनों ही ग्रास में बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं पर दोनों के अंदर अब दिस्टंस धीरे-धीरे करके जादा होते जा रह वापस से यहां पर क्लाइमिंग बीस्ट कर जीत चुगी है रैस में अब ग्लाइमिंग बीस्ट कर की मैं रैस कराने वाला हूँ military jeep के सा तकि यह ओपर मैं रैस करा रहा हूँ मेर को लगाता कि पहले यह military jeep आरा हमसे जीत चाहिए पर जैसे ही मैंने फुल ट्रिगर दिया है दोनों के अंदर क्लाइमिंग बीस्ट कार ने इसको भी पीछे छोड़ दिया है रोड पे भी इसकी स्पीट बहुत ज्यादा खतरना के अब इन दोनों कार्स की आपने समने वाली फॉइट करा तेंगा इस देखते हैं दोनों में से कौन सी कार है सबसे जादा पावरफुल चलो आप पता चलेगा दोनों में से कवन है सबसे जादा पावरफुल यहाँ पर क्लियर ली डिफेंडर की कॉपी ने हरा दिया है क्लाइमिंग बीस्ट कार को बहुत ही खतरनाक सी टक्कर थी है दोनों की बीच में पुश बैक तो क काफी खतरनाक थी यार अब दोनों के बीच में एक रस्ती को बान दिया है अब कराते हैं तो को फोर देखते हैं क्लाइमिंग बिश्ट कर अपनी हार का पतला ले पाईगी या फिर नहीं है डिफेंडर की कोपी से दोनों के अंदर पावर बहुत जादा दिया गया है इस वज पावर बहुत जादा यह डिफेंडर कोपी को तो बहुत आसानी से हरा दिया आता तो को फ़र में अब देखो इसके साथ फाइट करने के लिए आचुकि है जिमनी देखते हैं जिन दोनों के बीच मैं तो को फोर करा कि कौन जितता है दोनों के अंदर पावर मेर को उतनी ही लग रही है कभी ये कार आगे खीच रही है कभी ये कार आगे खीच रही है इस विज़े से देखो कोई दोनों गोल गोल यहाँ पे चक्कर काटने लग रहे है मेर को ने लगता कि इस दोनों में से कोई भी जितेगा और दोनों के भीछ में टाई हो चुगा है आप कराटे हैं दोनों के भीछ में ही तकोफ़ देखते हैं गाईस इस बार कौन जितता है क्लाइमिंग भीषकर करने रेस में तो हरा दИाutedा मिलटरी जिप को पर मेर को नहीं लगता गई जिसको यह तको फोर में अरा पाईगी, क्यूंकि यह military जीब बहुत जादा पाउरफुल है, इसकी अंदर भाई काफी बड़े साइस की motor दी गई है, इस वज़े से मेर को लग रहा है कि इसने climbing beast car को चुटकी बजाते ही हरा दिया है, खतरनाक तरी बहुत जादा bright दिखाई दिरी है, और इसके अंदर patterns भी दिएगे, वह patterns अभी map को change करके बता देता हूं, यहाँ पर एक switch दी आ गया है, pattern change करनी के लिए, आप completely यह car की lights off भी कर सकते हो, completely on भी कर सकते हो, यहाँ पर इसके indicators भी काम करते हैं, जैसे की यह रहे हैं, आप complete इसक यह जो lights है, blue color में turn हो चुके हैं, आप चाहे तो सिर्फ indicators भी इसके on कर सकते हो, या फिर इस तरीके से flashing वाली light भी इसके अंदर on कर सकते हो, बहुत ही साही चीज लगी मेरे को यह car के अंदर, बाकी jeep के अंदर आप देख सकते हो, यहाँ पर दो lights दी गई है, और यह बहुत जादा powerful है, yellow color की lights है, side में एक extra light भी इसके अंदर दी गई है, अब यह जिमनी की lights है, जिमनी की lights में भी बहुत सारे patterns देखने को मिलते हैं, यहाँ से आप वो सारे patterns जो है, चेंज भी कर सकते हो, भी इसकी lights close हो चुकी है, यह on हो चुकी है, अब इसको आप दो बार tap करोगे देखो इस तरीकी की bright light भी इसके अंदर आने लगती है, और corner में blue color की LED light भी इसके अंदर दी गई है, यह इस तरीकी की flashing भी इसके अंदर दी गई है, तीनों यह cars की lights काफी जादा powerful है, मेरे को यह car की lights बहुत जादा कमाल की लग रही है, आज मैं दूंगा 10 लोगों को shout out प झाल को